हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। Financial With Gopi Krishna में एक बार एक बार पुनः आपका स्वागत है, जिसमें होती है Mutual funds एवं फाइनेंशियल सेक्टर्स की बात आपके साथ हिंदी में। आज हम चर्चा करेंगे कि क्या SIP में Additional Purchase करना चाहिए 2024। देखिए, अपने पास चाहे चैट बॉक्स में हो या व्हाट्सएप पे हो, कई मैसेज आते रहते हैं। सभी लोग जानना चाहते हैं कि SIP में Additional Purchase करना चाहिए या नहीं, हम कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं, अगर करना चाहिए तो कब करना चाहिए, और अगर हम मान लीजिए उससे पैसा निकालेंगे तो क्या उस पर कोई इम्पैक्ट पड़ेगा, इन्हीं सब विषयों पे चर्चा करेंगे। देखिए, पहली बात तो यह है कि Additional Purchase क्या होता है, SIP क्या होता है, इसके विषय में बात कर लें तब फिर आगे और बात करते हैं। SIP का मतलब होता है सिस्टमेटिक investment प्लान। यहाँ पे आपका एक सिस्टम के द्वारा पैसा investment होता है और इसमें आपको जो है अपनी डेट ऑलरेडी फिक्स करनी होती है। उसके अलावा आप जो अमाउंट फिक्स करते हैं कि हमारे अमाउंट में इतना पैसा जो है हर महीने डेबिट हो, और जिस म्यूचुअल फंड कंपनी की जो स्कीम लेते हैं उसमें वो पैसा उस पर्टिकुलर डेट को डेबिट होकर के म्यूचुअल फंड स्कीम में जाता है और वहाँ से आपकी यूनिट अलॉट हो जाती हैं। और यहाँ पे आप जब देखते होंगे कि मार्केट नीचे है तो आपकी फंड वैल्यू नीचे आ जाती, और जब मार्केट हाई होती यानी एनएवी बढ़ी हुई होती तो आपकी फंड वैल्यू बढ़ जाती है। तो यहाँ तो आपका एक सिस्टम के द्वारा पैसा जो आपने डिक्लेयर किया है, अपने फॉर्म में भरा है, वो आपके अकाउंट से, बैंक अकाउंट से हर महीने डेबिट होके म्यूचुअल फंड में जमा हो रहा है। लेकिन अब आप चाहते हैं कि मार्केट काफ़ी नीचे आ चुकी, मेरा जो पैसा है उसकी वैल्यू भी नीचे आ चुकी, मुझे क्या करना चाहिए, अपना पैसा निकाल लेना चाहिए। ज़्यादातर लोगों के दिमाग में बात आती है और आप लोगों का क्या व्यूज है अवश्य लिखिएगा। और आप जो है इसको SIP को जो बैंक में आरडी रिकरिंग डिपॉजिट होती या पोस्ट ऑफिस को, उससे भी कंपेयर कर सकते हैं। इन दोनों में सिर्फ अंतर यह होता है कि बैंक या पोस्ट ऑफिस में आपको एक फिक्स Return मिलता है और आपका अकाउंट उसी इंस्टीट्यूशंस में होता है जहां से डेबिट होके पैसा जाता है आरडी में। लेकिन म्यूचुअल फंड कंपनी में ऐसा कुछ भी नहीं है। आपका अकाउंट चाहे जिस बैंक में हो, किसी भी नेशनलाइज बैंक में हो या शेड्यूल कमर्शियल बैंक में हो, आपकी SIP हो जाएगी। क्योंकि म्यूचुअल फंड कंपनी बैंक्स नहीं है, वहाँ पे वो लोग अकाउंट नहीं खोलते। बैंक अकाउंट कोई अगर चाहे कि हम म्यूचुअल फंड कंपनी में जा कर के खुलवा लें तो वो लोग नहीं खोलते।
कई लोगों को एक कंफ्यूजन ये रहता है कि जैसे एसबीआई में हम गए, उन्होंने एसबीआई का म्यूचुअल फंड हमको दे दिया, हमने अलग से तो बैंक अकाउंट अपना नहीं खुलवाया था, मेरा एसबीआई में ऑलरेडी है। लेकिन एसबीआई म्यूचुअल फंड और एसबीआई बैंक दोनों अलग अलग हैं, दोनों का काम अलग है। ऐसे तो देखेंगे आप एचडीएफसी बैंक और HDFC mutual fund company, Axis bank Axis mutual fund company, Canara bank Canara bank mutual fund company. तो कई लोग ये भी सोच सकते हैं कि हमारा बैंक मान लीजिए स्टेट बैंक में अकाउंट है और हम चाहते हैं कि लाइए हम जो है एचडीएफसी का म्यूचुअल फंड परचेज कर लें, नहीं कर पाएंगे, मुझे एचडीएफसी बैंक में पहले जो है अपना बैंक अकाउंट खुलवाना पड़ेगा। ऐसा नहीं है, आपका किसी भी बैंक में अकाउंट है, आप उसके द्वारा अपना परचेज कर सकते हैं। कोई भी स्कीम ले सकते हैं म्यूचुअल फंड कंपनी की। आज के समय में चवालीस पैंतालीस एमसीज अपने यहाँ हैं और कई लोगों के प्रपोजल सेबी के पास गए हैं, उनका भी जैसे जो है अप्रूवल आ जाएगा वो भी इस फील्ड में आ जाएंगे। तो आपका किसी भी बैंक में अकाउंट हो तो पहली चीज़ ये सवाल उठता है कि हम म्यूचुअल फंड में यानी जो मेरी SIP चल रही है उसमें Additional Purchase कर सकते हैं या नहीं कर सकते। आप कर सकते हैं, कर सकते हैं, यहाँ हंड्रेड परसेंट जब चाहें तब कर सकते हैं। ये नहीं कि इंस्टीट्यूशन न किसी भी इंस्टीट्यूशनल में आपकी ऑलरेडी चल रही और आप चाहते हैं कि वहाँ Additional Purchase कर लें तो उसमें नहीं कर सकते, लेकिन SIP में आप कर सकते हैं। कंडीशन सिर्फ यही है कि उस फंड्स में वन टाइम या लमसम investment लिया जा रहा हो, क्योंकि जब किसी फंड्स के सामने investment यानी स्टॉक चूजिंग में दिक्कत आती है, जो उनकी वैल्यूएशंस बहुत हाई है, तो वो लोग जो है Additional funds लेना बंद कर सकते हैं, तो उसमें आप नहीं कर सकते हैं।
हाँ जी सर ये हो गया है सर।
जो आपकी SIP कंटिन्यू है सिर्फ वो चलती रहेगी।
ये नो प्रॉब्लम सर ये एक बार सर ये वाली
जैसे एचडीएफसी का डिफेंस फंड था, उसमें अब ना तो नई SIP हो रही, ना ही Additional Purchase हो रहा है। निप्पॉन का small cap है। इसी तरह के कई फंड्स हैं जिसमें आप Additional Purchase नहीं कर सकते।
नहीं अब हाँ अभी इकतीस मार्च से नहीं होगा सर ये पाँच तारीख को
लेकिन जब आपको परचेज ही करना है तो सेम कैटेगरी का फंड्स देखिए किसी भी म्यूचुअल फंड कंपनी में हो तो उसमें आप जो है पहले नया फोलियो जनरेट कर लीजिए और जब आपकी इच्छा हो तब उसमें Additional Purchase कर सकते हैं।
नहीं सर पहले भी सर आपको
लेकिन यहाँ पे ये भी देखना, क्योंकि कई लोग सोचते होंगे कि मेरे पास आज पैसा है, हम Additional Purchase कर लेते हैं और जब मेरी मर्जी होगी तब हम निकाल लेंगे।
चेक कीजिए। पहली बार जो आपका गया था
तो आपको सबसे पहले ये चेक करना है कि उस जिस म्यूचुअल फंड में आपका फंड्स चल रहा है उसमें लॉकिंग पीरियड तो नहीं है।
आपका रिफंड हो गया।
लॉकिंग पीरियड सिर्फ दो ही तरह के फंड्स में है, इक्विटी ओरिएंटेड दो तरह की स्कीम में सिर्फ लॉकिंग पीरियड होता है। एक तो E L S S equity linked saving schemes जिसको टैक्स सेविंग्स भी कहते हैं, दूसरा रिटायरमेंट फंड्स।
चलिए सर मैं आपको पाँच तारीख के आपको इन्फॉर्म करती हूँ।
हाँ हाँ हाँ।
ई एल एस एस में तीन साल का लॉकिंग पीरियड होता है और रिटायरमेंट फंड्स में पाँच साल का लॉकिंग पीरियड होता है।
जी सर पाँच तारीख। नहीं नहीं सर ये मतलब डेबिट होके सर वो
इसके पहले आप किसी भी कंडीशंस में पैसा नहीं निकाल सकते।
हाँ सर तो ये नेक्स्ट मंथ से सर पाँच तारीख को डेबिट हो जाएगा सर।
और किस तरह से ये कैलकुलेशन होगा उसमें, मान लीजिए आपकी SIP 2010 से किसी भी टैक्स सेवर फंड्स में चली आ रही और आज आपके पास पैसा हुआ, आपने सोचा लाइए हम इसमें दो लाख रुपए इन्वेस्ट कर देते हैं और मुझे साल डेढ़ साल में पैसे की आवश्यकता पड़ेगी, हम निकाल लेंगे, तो इससे आप पैसा नहीं निकाल पाएंगे।
ठीक है सर।
जिस डेट में आपने अपना investment किया उससे तीन साल लिए जाएंगे, उससे तीन साल लिए जाएंगे। मान लीजिए आपने एक अगस्त 2024 को दो लाख रुपए Additional Purchase कर ली, आपकी टैक्स सेविंग में एक SIP चल रही थी और आप चाहें कि हम इसको जो है अगस्त 25 में ये जो दो लाख रुपए है इसको निकाल लें तो नहीं निकाल सकते। हाँ, अगर आपकी SIP की पहले से वैल्यू हो चुकी होगी तीन लाख चार लाख रुपए, जिसके तीन साल पूरे हो चुके हैं, तो उसमें से वो पैसा आपका निकल करके मिल जाएगा, क्योंकि यहाँ फीफो का जो है फार्मूला लागू होता है, फर्स्ट इन फर्स्ट आउट। ये नहीं कि आपकी चॉइस के अनुसार हमने इस डेट को जो पैसा इन्वेस्ट किया था उसको निकाल दीजिए, उसके लिए आपको अलग से एक फोलियो जनरेट करना होगा। फोलियो के विषय में हमने ऑलरेडी बताया, अगर जिन लोगों को इसके विषय में जानकारी ना हो तो कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखिए, हम इस पे भी एक वीडियो अलग से बताएंगे। इसके अलावा Additional Purchase के और कोई भी ऑप्शंस नहीं है। मान लीजिए जिन फंड्स में नहीं है Additional Purchase की फैसिलिटी, तो आप दूसरे फंड्स में किसी सेम कैटेगरी, यानी कि जो उस फंड्स मैनेजर ने stocks ले रखे हैं जिसमें सीलिंग है, कैपिंग लगी हुई है, परचेज नहीं कर सकते, उसी कैटेगरी के फंड्स stocks अगर किसी दूसरे फंड्स ने, ने ले रखे हैं तो उसमें आप अपना नया फोलियो खरीद क्रिएट कर लीजिए और Additional Purchase करते रहिएगा। और जब भी मार्केट नीचे आए, आपके फंड्स की वैल्यू नीचे हो, तब तब आपको investment अवश्य करना है। हमारा वीडियो अच्छा लगा हो इसको ज़्यादा से ज़्यादा देखें, लाइक करें, शेयर करें और कमेंट्स करें। जिन लोगों ने हमारे YouTube channel financial with Gopi Krishna को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया, अवश्य सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकॉन को प्रेस करना ना भूलें, जिससे आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको मिलता रहे। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। नमस्कार।